पूरा अमेरिका को हिला दीजिए छठ मैया के गूंज से। बोलिए सूर्य भगवान की।
दोस्तों, नदी के किनारे दिख रही यह भारी भीड़ भारत की नहीं बल्कि अमेरिका की है और यह भीड़ छठ पूजा मनाने के लिए वहां मौजूद है। इस भारी भीड़ को देखकर क्या कोई अंदाजा लगा सकता है कि यह अमेरिका है? भारत से हजारों किलोमीटर दूर अमेरिका में भी लोगों ने बिल्कुल उसी अंदाज में छठ पूजा मनाया जैसे वह अपने घर में, अपने भारत में, अपने बिहार में छठ पूजा मनाते हैं।
हाँ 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 एकदम मन की शुद्धि है बस।
हजारों किलोमीटर दूर रहने के बावजूद भी इन लोगों ने अपने धर्म, अपनी परंपराओं को याद रखा।
चार लोग आपको पकड़े हुए हैं, चलिए। बोलो छठी मैया की, छठी मैया की।
एक बार और, एक बार और।
शुभम एक मिनट इनका फोन पकड़ना और आलोक जी आप आइए। शुभम।
छठ पूजा से पहले अमेरिका में रह रहे यह लोग बिल्कुल बिहारी अंदाज में पहले ठकुआ बनाए। यह वही ठकुआ है जो छठ पूजा में खास तौर पर चढ़ाया जाता है। जरा देखिए तो अमेरिका में रह रही इन महिलाओं को कितने प्यार से छठ मैया का गाना गाते हुए प्रसाद तैयार कर रही हैं। और सबसे अच्छी बात तो यह रही कि सिर्फ महिलाएं ही नहीं बल्कि परिवार के पुरुषों ने भी छठ पूजा की तैयारी में भरपूर सहयोग किया। इन्हें देखकर एक पल के लिए तो किसी को भी यह नहीं लगा कि यह लोग बिहार में नहीं बल्कि अमेरिका में हैं। पूरा बिहारी अंदाज। अमेरिका के न्यू जर्सी में जितने भी बिहार और झारखंड के लोग रहते हैं उन लोगों ने अपना एक ग्रुप बनाया है और हर साल इन लोगों का ग्रुप एक साथ मिलकर छठ पूजा को धूमधाम से मनाते हैं। घर से हजारों किलोमीटर दूर रहने के बाद भी इनके छठ पूजा में किसी तरह की कोई कमी नहीं होती। यह तस्वीर नहाए खाए वाले दिन की है और छठ पूजा की यह तस्वीर भारत से साढ़े सात हजार किलोमीटर दूर नाइजीरिया की है।
यहाँ रहने वाले बिहार झारखंड के परिवारों का भी एक खास ग्रुप है, जो हर साल इकट्ठा होकर धूमधाम से छठ पूजा मनाते हैं। जरा देखिए इस वीडियो को, कैसे हजारों किलोमीटर दूर नाइजीरिया में रह रहे भारतीय परिवार इकट्ठा होकर एक साथ छठ पूजा मना रहे हैं। वहाँ पर नदी नहीं है, इसीलिए पूजा करने वाले सभी महिलाएँ एक छोटे पाउंड के पास बैठी हैं, लेकिन पूजा करने का वही भारतीय बिहारी अंदाज। और छठ पूजा की यह तस्वीर भारत से साढ़े पाँच हजार किलोमीटर दूर मलेशिया की है। यहाँ रहने वाले भारतीय परिवारों ने भी एक ग्रुप बना लिया है और छठ पूजा के मौके पर यह सभी एक साथ इकट्ठा होते हैं और बड़ी धूमधाम से मिलकर छठ पूजा मनाते हैं। भारत से हजारों किलोमीटर दूर वहाँ भी छठ पूजा के सूप को बिल्कुल ऐसे ही सजाया जाता है जैसे भारत में। बस नदियों की कमी को पूरा करने के लिए उन लोगों ने अपने कैंपस में छोटे-छोटे पाउंड बनाए हैं, जिसमें महिलाएँ खड़ी होकर सूर्यदेव का इंतजार कर रही हैं। दोस्तों, अब आप दंडवत करते इस शख्स को देखिए। आपको जानकर हैरानी होगी कि यह तस्वीर भी हमारे भारत की नहीं बल्कि अमेरिका की है, जहां अरकांसा राज्य में रहने वाले भारतीयों ने कुछ इस तरीके से छठ पूजा मनाया। लेकिन छठ पूजा के दौरान जब बारिश होने लगी तब परिवार के पुरुषों ने तुरंत इस तरह से वाटर प्रूफ जोन तैयार कर दिया ताकि परिवार की महिलाओं को छठ पूजा मनाने में कोई परेशानी न हो। छठ पूजा के लिए तैयार दिख रही इन महिलाओं की तस्वीर अमेरिका के अरकांसा राज्य की है। वहां भी रहने वाली बिहार और झारखंड के परिवारों ने अपना एक ग्रुप बनाया हुआ है। क्योंकि नदी वहां से दूर थी, इसीलिए इन लोगों ने छोटे-छोटे टब का सहारा लिया और यह उन्हीं परिवार के पुरुष हैं जिन्होंने घर से हजारों किलोमीटर दूर रहने के बावजूद छठ पूजा की पूरी तैयारी किया। और छठ पूजा की यह तस्वीर भारत से लगभग 5000 किलोमीटर दूर साउथ कोरिया की है और तस्वीर में दिख रहे इस शख्स का नाम डॉक्टर मोनूनाथ है, जो साउथ कोरिया में एक रिसर्चर हैं, लेकिन हर साल अपने छोटे से परिवार और दोस्तों के साथ छठ पूजा मनाना कभी नहीं भूलते। और यह रहा डॉक्टर साहब का छठ पूजा वाला सूप। हालांकि डॉक्टर मोनूनाथ की छठ पूजा बिहार जितनी धूमधाम से तो नहीं हो पाती, लेकिन इसके बावजूद भी वह अपनी तरफ से छठ पूजा में कोई भी कमी नहीं होने देते। दोस्तों, अब आप इस वीडियो को देखिए जो कि अमेरिका के टेक्सास राज्य की है। अपने माथे पर डाला रखकर नदी की तरफ बढ़ रहे इन लोगों को देखकर क्या कोई कह सकता है कि यह अमेरिका है? लेकिन यकीन मानिए, यह बिहार का कोई जगह नहीं बल्कि अमेरिका के राज्य टेक्सास की तस्वीर है, जहां रहने वाले भारतीयों ने इकट्ठा होकर धूमधाम से छठ पूजा मनाया। शायद यही वजह है कि छठ पूजा को पर्व नहीं बल्कि महापर्व कहा जाता है। और छठ पूजा की यह तस्वीर भारत से लगभग 8000 किलोमीटर दूर इंग्लैंड की है, जहां रहने वाले भारतीय परिवारों ने कुछ इस तरीके से छठ पूजा मनाया। सभी लोगों ने मिलकर छठ पूजा में चढ़ने वाला ठेकुआ बनाया। छठ पूजा के सूप को इतनी सुंदर तरीके से सजाया और नदी से दूर होने की वजह से अपने कैंपस में ही छोटे पाउंड को बनाकर उस पानी में खड़े होकर सूर्य देव को अर्घ दिया। अपने घर से लगभग 8000 किलोमीटर दूर होने के बावजूद भी उनके छठ पूजा में कोई कमी नहीं थी। इंग्लैंड का माहौल भी बिहार में होने वाले छठ पूजा से कम नहीं था और यह तस्वीर इंग्लैंड में रहने वाले परिवारों के खरना पूजा वाले दिन की है। वहाँ पर पूजा करने वाली महिलाओं ने कुछ इस तरीके से खरना पूजा किया।
जो बड़ी छठी मैया बहंगी उनका के जाए बहंगी उनका के जाए तो।
और दूसरी तरफ कनाडा में रहने वाले भारतीय परिवार छठ पूजा से दूर कैसे रह सकते थे। यह तस्वीर भारत से लगभग 12,000 किलोमीटर दूर कनाडा की है। यहाँ रहने वाले भारतीय परिवारों ने कुछ इस तरीके से छठ पूजा मनाया। कनाडा में छठ पूजा कर रही इस महिला को देखकर क्या कोई कह सकता है कि यह अपने घर से 12,000 किलोमीटर दूर रह रही है? बिल्कुल भी नहीं। बिहार के लिए छठ पूजा का इतना महत्व है कि हजारों किलोमीटर दूरी भी उनके लिए कोई मायने नहीं रखता। और यह तस्वीर अमेरिका के मैसाचुसेट्स राज्य की है। यहाँ रहने वाले भारतीय परिवारों ने इकट्ठा होकर कुछ इस तरीके से छठ पूजा मनाया। जब सभी लोगों ने एक साथ अपने सूप को तैयार किया तो वहाँ का नज़ारा कुछ ऐसा था। और यह सुंदर तस्वीर अमेरिका के कैलिफोर्निया राज्य की है। यहाँ रहने वाले बहुत से भारतीय परिवारों ने इकट्ठा होकर छठ पूजा मनाया। यहाँ भी पूजा के दौरान अर्घ देने के लिए लोगों ने गाय के दूध का इस्तेमाल किया और पूजा के बाद विवाहित महिलाओं के माथे पर कुछ इस तरीके से सिंदूर लगाया गया। इस तस्वीर में आप इन मुस्कुराती महिलाओं को देख सकते हैं जिन्होंने बिल्कुल बिहारी अंदाज में अपने नाक से लेकर माथे को सिंदूर से सजाया है। यह तस्वीर इंग्लैंड के पड़ोसी राज्य Scotland की है। यहाँ भी भारतीयों की कोई कमी नहीं है और जहाँ पर भारतीय या फिर कहें तो बिहारी होंगे वहाँ छठ पूजा न हो ऐसा संभव ही नहीं। जरा देखिए तो Scotland में भी लोगों ने कितने बेहतरीन तरीके से छठ पूजा मनाया। यहाँ तो लोगों ने नदी के किनारे को बहुत ही खूबसूरती से सजाया भी था, जहाँ पर छठ पूजा के सूप को रखा गया। हालांकि यहाँ छठ पूजा मनाने वाले लोग बहुत कम थे, लेकिन उनका साथ देने के लिए वहाँ पर भारतीयों की कोई कमी नहीं थी। और छठ पूजा की यह तस्वीर भारत से लगभग 5000 किलोमीटर दूर Australia की है, जहाँ रहने वाले कुछ भारतीय परिवारों ने इस तरीके से छठ पूजा मनाया। यहाँ भी पूजा करने वाले लोग बहुत ही कम थे, लेकिन पूजा के प्रति उनकी आस्था में कोई कमी नहीं थी। और छठ पूजा की यह तस्वीर भारत से लगभग 8000 किलोमीटर दूर आयरलैंड की है, जहां डबलिन में रहने वाले कुछ भारतीय परिवारों ने छठ पूजा कुछ इस तरीके से मनाया। उन लोगों ने एक साथ मिलकर छठ पूजा का प्रसाद तैयार किया, क्योंकि इसके लिए एक अलग चूल्हा इस्तेमाल करना पड़ता है, इसीलिए उन्होंने प्रसाद बनाने के लिए एक अलग इंडक्शन कुकर का सहारा लिया और प्रसाद बनाने से पहले इंडक्शन कुकर का पूजा भी किया गया। और छठ पूजा की यह तस्वीर Australia के पड़ोसी देश Newzealand की है। जी हाँ, वही Newzealand जिसे सेमीफाइनल में हराकर भारत फाइनल में गया था। यहाँ पर भी छठ पूजा उतने ही उत्साह के साथ मनाया गया, लेकिन नदी दूर होने की वजह से यहाँ पर भी बाथ टब का इस्तेमाल किया गया और यह तस्वीर Newzealand में हो रहे खरना पूजा वाले दिन की है। वहाँ रहने वाली महिलाओं ने खरना पूजा कुछ इस तरीके से किया। जरा देखिए तो इस महिला को बिल्कुल बिहारी अंदाज में केले के पत्ते पर प्रसाद चढ़ाया गया है। तो दोस्तों, आपने देखा भारत से हजारों किलोमीटर दूर दुनिया भर में हो रहे छठ पूजा की तस्वीरों को। एक त्योहार जो बिहार से शुरू होकर आज पूरी दुनिया में फैल चुका है। जिस त्योहार को शुरू तो बिहारियों ने किया, लेकिन अब पूरे भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के अलग-अलग हिस्से में रहने वाले लोग भी मनाने लगे हैं। शायद यही वजह है कि छठ पूजा को महापर्व के नाम से भी जाना जाता है। वैसे छठ महापर्व को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हमें यह भी बताइएगा कि इस बार आपने किस राज्य, किस शहर या फिर किस देश में रहकर छठ पूजा मनाया।